हेलो एवरीवन नमस्ते। आज मैं आपको सिखाऊँगा कि Drupe Dialler कैसे इंस्टॉल करना है। आप Google Play Store पे जाइए और सर्च करें Drupe D R U P E. आप अपने आप देखेंगे कि आपको एक आइकॉन दिखेगा जिसमें रंग बिरंगा बॉर्डर बना हुआ है फ़ोन के साथ। आप इसको प्लीज़ इंस्टॉल करें। जब तक ये इंस्टॉल हो रहा है, आप यहाँ पर इसकी वीडियोस और फ़ोटोज़ भी देख सकते हैं। आपको बहुत अच्छा आइडिया लग जाएगा कि क्या-क्या चीज़ें हैं इसमें, इस ऐप में और क्या-क्या फ़ीचर्स हैं। मैं पर्सनली ये बहुत रिकमेंड करता हूँ, ये आपकी प्रोडक्टिविटी को बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर देगा और बहुत मज़ा आएगा आपको इसको यूज़ करने में। डिपेंडिंग आप कौन सा फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, जैसे मैं अभी एम आई का फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ तो इसमें आपसे सिक्योरिटी डिटेल्स पूछेगा जो आपने ओके करनी है। आपको ये पहले एक दिखाएगा कि क्या-क्या इसके फ़ीचर्स हैं, आपको नेक्स्ट करना है। अगेन डायलर है, इसमें थीम्स हैं, कॉलर आईडी है, और ये आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि आप इसको अपग्रेड करना चाहते हैं या एड्स के साथ चलाना चाहते हैं। तो मैं भी सजेस्ट करूँगा आप एड्स के साथ चलाइए इसको, बहुत आसान है, कोई फ़र्क नहीं है। ये वाला स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। ये चार आपसे ऑप्शन पूछेगा और इन सबको आपने ओके करना है। जब तक आप ये सारी चीज़ें ओके नहीं करेंगे, आप ये प्रॉपर तरीके से इंस्टॉल नहीं हो पाएगा। तो डिपेंड करता है आपका कौन सा फ़ोन है। आप जैसे मैं एम आई का फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ तो इसमें हर परमिशन जो है वो आपको ओके करनी पड़ेगी, एक्सेप्ट करनी पड़ेगी, तब जाके ये प्रॉपर तरीके से इंस्टॉल होगा और आप इस ऐप का प्रॉपर तरीके से फ़ायदा उठा सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। आम, ये चार या तीन टिक आना डिपेंडिंग ऑन आपका आ, क्या कौन सा फ़ोन है, बहुत ज़रूरी है। अपने आप ये रेड बटन आएगा जिसका मतलब कि ये इंस्टॉल हो चुका है। अच्छा, क्योंकि ये फ्रेश इंस्टॉल है, एक बार ये बंद होगा और उसके बाद फिर ये दोबारा ऑन होगा। अगर ये नहीं होता है तब भी मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप एक बार अपने टास्क ये इस ऐप से बाहर आएँ, इसको प्रॉपर तरीके से बंद करें और उसके बाद आप दोबारा इसको ऑन कर सकते हैं। और कैसे ऑन करेंगे आप देख लेंगे, यहाँ पर दो आइकॉन मिल जाएंगे, Drupe, Drupe Dialler, दोनों एक है और इसमें बहुत आसान है कि आप इसको यूज़ करना स्टार्ट करिए। इसका एक सिंपल फीचर है जो मैं आपको बता रहा हूँ। अपने होम स्क्रीन से ये आप चार डॉट्स देख रहे हैं, इसको आप राइट करेंगे तो आपका ये Drupe Dialler खुल जाएगा। आप इसको सेट कर सकते हैं कि ये फीचर्स में, सेटिंग्स में जाके कि हमेशा आपका जो है रीसेंट्स उसमें खुले ताकि आपको कभी कोई दिक्कत ना हो। और भी इसमें सेटिंग्स आप देख सकते हैं।
अच्छा, मेन फ़ायदा इसका ये है कि आप किसी भी जने को आप यहीं से WhatsApp भी कर सकते हैं। तो अब जैसे ये सेव्ड है, मैं इसको कॉल भी कर सकता हूँ, एसएमएस, WhatsApp कॉल कर सक WhatsApp कर सकता हूँ, WhatsApp कॉल कर सकता हूँ, WhatsApp वीडियो कॉल कर सकता हूँ। तो ये सब चीज़ें और भी मेरे पास अगर कोई फेसबुक, डुओ और भी कोई ऐप इंस्टॉल है, वो सब यहाँ पर ऑप्शन आ जाएंगे। तो बड़ा आसान है। जैसे मैंने अगर कॉल करना है या WhatsApp करना है तो ये काला जो गोला बना हुआ है नाम के साथ आ रहा है, इसको उठा के WhatsApp पे लेके जाना है और ये WhatsApp हो जाएगा। लेकिन मैं आपको इसका असली फ़ायदा दिखा रहा हूँ, जो है बिना नंबर सेव करे WhatsApp करना। अभी जैसे मैं एक रैंडम नंबर डाल रहा हूँ, nine eight seven six five four three two one zero, ten digit number है। मेरे पास ये नंबर सेव नहीं है, आप देख सकते हैं नाम नहीं आ रहा। लेकिन अचानक क्योंकि इसमें कॉलर आईडी है, जैसे ट्रू कॉलर है, वैसे यहाँ पर नाम भी आ जाता है कि ये शायद सोहेल खान करके किसी जने का नंबर है। अब इस नंबर को मैं कॉल भी कर सकता हूँ और बिना सेव करे अपने फ़ोन में इसको WhatsApp भी कर सकता हूँ। मैं इसको WhatsApp पे लेके गया तो सीधा इस नंबर का WhatsApp खुल जाएगा और मैं आसानी से इसको WhatsApp कर सकता हूँ बिना नंबर सेव करे। ये बहुत ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ और इसी फीचर से आप बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। अगेन मैं एक नंबर डायल कर रहा हूँ, nine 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 eight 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 eight. ये भी नंबर सेव नहीं है, लेकिन इसमें अगर किसी के नाम से होगा, जैसे अभी ये मनीषा शर्मा के नाम से नंबर आ रहा है तो क्या पता उनका नंबर हो, बट एनीवेज इसको अगर मैंने कॉल करना है तो एक काले गोले को उठा के मैं कॉल पे ले जाऊंगा या एसएमएस। अभी जैसे हमें WhatsApp करना है तो इसको उठा के WhatsApp पे लेके गया और छोड़ दिया, तो इसी नंबर को आप WhatsApp कर सकते हैं। Thank you.